आओ सीखें। मौसम को परिभाषित करना, विभिन्न प्रकार की ऋतुओं के नाम बताना, बारिश कैसे होती है इसका वर्णन करना, मौसम के पूर्वानुमान को परिभाषित करना, हवा को परिभाषित करना। मौसम। मौसम एक निश्चित समय पर एक निश्चित स्थान में वातावरण की प्रत्येक दिन की दशा होती है। मौसम अधिकतर बदलता रहता है। उदाहरण के लिए, धूप वाली सुबह के बाद बारिश वाली दोपहर भी हो सकती है। ऋतुएँ। मौसम चक्रों में बदलता रहता है और ये चक्र ऋतुएँ कहलाती हैं। एक वर्ष में चार ऋतुएँ होती हैं। ये हैं अप्रैल से जून तक ग्रीष्म ऋतु, जुलाई से सितंबर तक वर्षा ऋतु, अक्टूबर से जनवरी तक शरद यानी शीत ऋतु, फरवरी से मार्च तक बसंत ऋतु। ग्रीष्म ऋतु। ग्रीष्म ऋतु में मौसम गर्म तथा धूप वाला होता है। ठंडे रहने के लिए हम हल्के रंग के सूती कपड़े पहनते हैं। हम जूतों के बजाय स्लीपर और चप्पल पहनते हैं। हम आम, आइसक्रीम और कोल्ड ड्रिंक्स का आनंद लेते हैं। हम अपने घर को ठंडा और सुखद रखने के लिए कूलर और एयर कंडीशनर का प्रयोग करते हैं। वर्षा ऋतु। वर्षा ऋतु में हवाएँ बारिश लाती हैं। इस कारण से भारी तथा लगातार बारिश होते रहने को वर्षा की ऋतु भी कहा जाता है। वर्षा ऋतु के समय हम बरसाती कोट यानी रेनकोट और बरसाती जूते पहनते हैं। घर से बाहर जाते समय हम अपने साथ छाता रखते हैं। बादल। बादल बारिश लाते हैं। एक बादल पानी की लाखों छोटी छोटी बूंदों से मिलकर बना होता है। पानी की अनेक छोटी छोटी बूंदें मिलकर पानी की बड़ी बूंदें बनाती हैं। जैसे ही बूंदों का आकार बढ़ जाता है, वे भारी हो जाती हैं तथा वर्षा के रूप में पृथ्वी पर गिरती हैं।
वायु बादलों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती है। शरद ऋतु। शरद ऋतु एक ठंडी ऋतु होती है। कोहरे के कारण इस मौसम में देखने की क्षमता कम हो जाती है। सर्दियों में हम स्वयं को गर्म बनाए रखने के लिए ऊनी कपड़े पहनते हैं। हम गर्म सूप, चाय और कॉफ़ी पीते हैं। बसंत ऋतु। बसंत ऋतु में मौसम बहुत सुहावना होता है। ये ऋतु शरद ऋतु से ग्रीष्म ऋतु में बदलाव होने को दर्शाती है। बसंत ऋतु में विभिन्न प्रकार के फूल खिलते हैं। आओ खेलें, ऋतुओं को उनके महीनों के साथ मिलाएँ। मौसम का पूर्वानुमान। एक स्थान या क्षेत्र की मौसम की परिस्थितियों की भविष्यवाणी करना ही मौसम का पूर्वानुमान कहलाता है। मौसम के पूर्वानुमान द्वारा निकट भविष्य में किसी निश्चित स्थान के तापमान, नमी तथा बारिश की संभावना की भविष्यवाणी की जाती है। मौसम की रिपोर्ट हमें संसार के विभिन्न हिस्सों के मौसम की परिस्थितियों के बारे में बताती है। ये रिपोर्टें सैटेलाइट द्वारा एकत्र की गई सूचनाओं के आधार पर तैयार की जाती हैं। मौसम का प्रभाव। मौसम हमें अनेक प्रकार से प्रभावित करता है। उदाहरण के लिए, प्रायः हम मौसम की स्थिति के अनुसार ही कपड़े पहनते हैं। गर्मियों में हम सूती और सर्दियों में ऊनी कपड़े पहनते हैं। हम जो खाना खाते हैं, वह भी मौसम के अनुसार बदलता रहता है।
गर्मियों में हम ठंडी वस्तुएँ और सर्दियों में गर्म वस्तुएँ खाना पसंद करते हैं। हम मौसम में बदलाव के अनुसार ही अपनी दिनचर्या भी बदल लेते हैं। उदाहरण के लिए, जब शाम को खेलने के समय तेज बारिश हो जाती है तो हम घर से बाहर नहीं निकलते हैं। ज़्यादा बारिश होने के कारण बाढ़ आती है, जिससे जीवन तथा संपत्ति को नुकसान पहुँचता है। हवा, चलती यानी बहती हुई वायु को हवा कहते हैं। हम हवा को देख नहीं सकते हैं, लेकिन इसे महसूस कर सकते हैं। हमने क्या चर्चा की? मौसम एक निश्चित समय पर एक निश्चित स्थान में वातावरण की प्रत्येक दिन की दशा होती है। मौसम के चक्रीय बदलाव को ऋतुएँ कहते हैं। ग्रीष्म, वर्षा, शरद और बसंत चार मुख्य ऋतुएँ होती हैं। वर्षा ऋतु में हवाएँ बारिश लाती हैं। बादल पानी की छोटी छोटी बूंदों से मिलकर बने होते हैं। चलती यानी बहती हुई वायु को हवा कहते हैं।